उन्नीस सौ बानवे में बॉलीवुड के शहंशाह अमिताभ बच्चन फ़िल्मों से छोटा सा ब्रेक लिया था। इस ब्रेक के बाद उन्होंने उन्नीस सौ सत्तानवे की फ़िल्म मृत्युदाता से हिंदी सिनेमा में वापसी की थी। इस फ़िल्म का निर्देशन फ़िल्म निर्माता मेहुल कुमार ने किया था। हाल ही में एक बातचीत के दौरान मेहुल कुमार पुराने दिनों को याद करते नज़र आए। उन्होंने अमिताभ के अलावा नाना पाटेकर के साथ भी अपने काम के अनुभवों को अपने फैंस के संग साझा किया। मेहुल कुमार ने फ़िल्म इंडस्ट्री को कई शानदार फ़िल्में दे चुके हैं। उन्होंने अमिताभ बच्चन के साथ भी काम किया है। पुराने दिनों को याद करते हुए मेहुल कुमार कहते हैं, जब मैं अमिताभ बच्चन के पास मृत्युदाता की स्क्रिप्ट लेकर पहुँचा था तब उन्होंने तुरंत ही उस फ़िल्म के लिए हाँ कर दिया था। उन्हें फ़िल्म की कहानी काफ़ी पसंद आई थी। इस फ़िल्म से ही बॉलीवुड को पंजाबी गायक दलेर मेहंदी भी मिले। उस फ़िल्म में उनका गाया हुआ गाना आज भी लोगों याद है। दलेर मेहंदी को नहीं हुआ था यकीन। मेहुल कुमार अपनी बात जारी रखते हुए कहते हैं, जब मैंने दलेर मेहंदी को फ़ोन किया तो पहले उन्हें इस बात का यकीन ही नहीं हुआ कि वे अमिताभ बच्चन के लिए गाएँगे और गाने के म्यूज़िक वीडियो में भी नज़र आएँगे। उन्होंने मुझसे कहा, मुझे विश्वास नहीं हो रहा है और उन्होंने गाने के लिए एक पैसा भी लेने से इनकार कर दिया था। फ़िल्म का वह गाना ज़बरदस्त हिट हुआ था। अमिताभ बच्चन और नाना पाटेकर कोहराम में नज़र आए थे। इस फ़िल्म का निर्देशन भी मेहुल कुमार ने ही किया था। मेहुल बताते हैं, जब वे अमिताभ बच्चन के पास कोहराम का ऑफ़र लेकर पहुँचे थे, तब अमिताभ थोड़े दुविधा में थे। शायद उन्होंने नाना पाटेकर के नेचर के बारे में सुन रखा था। मैंने उन्हें यकीन दिलाया कि सेट पर उन्हें पूरी इज़्ज़त मिलेगी और नाना के साथ मैं फ़िल्में कर चुका था। मुझे पता था ऐसी कोई समस्या सामने नहीं आएगी और बिल्कुल हुआ भी ऐसा ही। फ़िल्म एकदम आसानी से शूट हो गई थी।